Hey guys, welcome back to my channel that is Concept Clear Centre where all concepts are crystal clear. So आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं merchandiser होता क्या है। हम इसका मीनिंग, रोल्स, responsibilities, क्वालिटीज और उसका स्किल्स चाहिए एक अच्छा merchandiser बनने के लिए, ये सारी बातें डिस्कस करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज सबमिट कर दें जो कि वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। इसके अलावा अगर आप किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे इस टॉपिक का नाम कमेंट में बता सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा। So without wasting any time, let's start. Merchandiser meaning, basically जो merchandiser होता है ये किसी भी स्टोर में काम करता है। ओके, अब जो स्टोर है आपको ऑफलाइन भी हो सकता है, ऑनलाइन भी हो सकता है। ओके, merchandiser क्या है, प्लानिंग करते हैं और मैनेज करते हैं जिस भी जगह ये काम कर रहे हैं वहाँ के प्रोडक्ट को। ओके, प्रोडक्ट की रेंजेस होती है, यानी अलग अलग प्रोडक्ट्स होते हैं। ओके, वो डिपेंड करता है किस स्टोर में आप काम कर रहे हैं। सुपर स्टोर मार्केट में काम कर रहे हैं तो वहाँ पे खाने पीने से रिलेटेड होगा। ओके, अगर आप मोबाइल स्टोर में काम कर रहे हैं तो वहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम, मोबाइल वगैरह होंगे। ओके, इन्वेंट्री को मैनेज करना होता है। इन्वेंट्री से हमारा मतलब है जहाँ पर हम सामान को स्टोर करके रखते हैं। ओके, हमारे स्टोर का जो हमारा प्रोडक्ट है उसको डिस्प्ले पे लगाना होता है, उसका प्रमोशन भी करना होता है ताकि सेल्स बढ़े। ये कोलेबोरेट करते हैं यानी मिलकर काम करते हैं बायर्स के साथ जो हमारे प्रोडक्ट को खरीदते हैं, सप्लायर्स के साथ जो हमारे प्रोडक्ट को सप्लाई करते हैं। ओके, कस्टमर्स या फिर क्लाइंट्स तक, एनालिस्ट जो एनालाइज करके बताते हैं मार्केट में किस चीज़ की डिमांड है, ओके, वो किस चीज़ की डिमांड नहीं है। रिटेल टीम के साथ, रिटेल टीम जो होती है रिटेल स्टोर्स तक हमारा जो प्रोडक्ट होता है उसको पहुंचाता है। ओके, तो इससे होगा क्या, हमें पता होगा किस प्रोडक्ट की मार्केट में डिमांड है, तो हम जो सही प्रोडक्ट है वो रखेंगे हमारे पास। ओके, स्टॉक में। वो जो हमारी शेल्फ होती है यानी जहां पर हम प्रोडक्ट को रखते हैं जिससे हमारे जो कस्टमर है वो अट्रैक्ट हो। ओके, अब कस्टमर तभी अट्रैक्ट होगा जब आपके प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो रीजनेबल हो। अगर प्रोडक्ट का प्राइस नॉर्मल कीमत से ज़्यादा होगा तो कस्टमर इंटरेस्ट नहीं होगा उस चीज़ को खरीदने में। ओके, लेकिन अगर वहीं उस प्रोडक्ट का प्राइस नॉर्मल होगा तो कस्टमर उस चीज़ को खरीदेगा। अब जब कस्टमर हमारे प्रोडक्ट को खरीदेगा तो हमारी सेल्स बढ़ेंगी, सेल्स बढ़ेंगी तो हमारी जो कंपनी या स्टोर है जहाँ पे हम काम कर रहे हैं उनका प्रॉफिट बढ़ेगा, प्रॉफिट बढ़ेगा हमारी पेमेंट बढ़ेगी, है कि नहीं। नेक्स्ट आती है रोल्स एंड responsibilities. फर्स्ट, जो भी merchandising स्ट्रेटजीज होती हैं उन्हें प्लान करना एंड डेवलप करना। ओके, सेल्स को एनालाइज करना, मार्केट में क्या ट्रेंड चल रहा है ये देखना, कस्टमर का बिहेवियर कैसा है हमारे प्रोडक्ट को लेके, इन सबको भी डिटरमाइन करना। ओके, जैसी जरूरत हो इस हिसाब से। जो हमारी शेल्फ्स होती हैं, ओके, उनको स्टॉक करके रखना। अगर शेल्फ में से प्रोडक्ट कम होने लगे तो उसको वापस से रिफिल करना, ओके, वापस से स्टॉक करना उस प्रोडक्ट को, ताकि खाली नहीं लगे हमारी शेल्फ्स। इससे क्या होगा, एक अट्रैक्टिव प्रोडक्ट डिस्प्ले बनेगा। ओके, अट्रैक्टिव प्रोडक्ट डिस्प्ले से हमारा मतलब है कस्टमर हमारे प्रोडक्ट को देख के अट्रैक्ट होगा तो वो उसको खरीद भी सकता है।
जैसी जरूरत हो उस हिसाब से इम्प्लीमेंट करना, प्रोडक्ट के प्रमोशंस यानी प्रोडक्ट की एडवर्टीजमेंट करना। ओके, कभी कभी क्या होता है आपको प्राइस चेंज करना पड़ते हैं ताकि आपके जो प्रोडक्ट है स्टॉक में पड़े उनको आपको स्टॉक को क्लियर करना होगा, तो उसके लिए आपको प्राइस चेंज करना पड़ते हैं एक्सेट्रा। साथ ही साथ इंश्योर करना जो हमारा रिटेल स्टाफ है उसको हमारे प्रोडक्ट की पूरी इंफॉर्मेशन हो। ओके, अगर उसे हमारे प्रोडक्ट की नॉलेज होगी तो वो सही से बता पाएगा किसी को भी। ओके, तो इससे क्या होगा, हमारे प्रोडक्ट का प्रमोशन भी होगा वर्बली। इन्वेंट्री को मेंटेन करना और ट्रैक करते रहना। ट्रैक से हमारा मतलब है अगर इन्वेंट्री खाली होने लगे, ओके, तो उसको वापस से स्टॉक करके रखना जैसी जरूरत हो इस हिसाब से। आपको माध्यम की तरह काम करना होता है कस्टमर और कंपनी के बीच में। लाइसिंग का मतलब होता है माध्यम, ओके, मिडिल मैन। आप कंपनी को प्रेजेंट करते हैं, ओके, अपने कस्टमर्स को। जब कस्टमर आपसे बात कर रहा है तो वो कंपनी से बात कर रहा होता है। ओके, तो आपको एक अच्छा इंप्रेशन देना है जिससे कस्टमर जो है वो आपकी कंपनी में एक रेगुलर कस्टमर बन जाए। नेक्स्ट आती है फोरकास्ट करना सेल्स और प्रॉफिट्स को। इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए दिवाली आ रही है, ओके, और आपका एक एप्पल का शोरूम है, तो आप क्या करोगे, जो एप्पल की नॉर्मल प्राइसिंग होते हैं उससे आप थोड़े कम प्राइस पे उसको बेचोगे, ओके, दिवाली सेल के नाम से। तो इससे क्या होगा, आपका प्रॉफिट भी बढ़ेगा, ओके, क्योंकि सेल्स बढ़ेंगी ज्यादा। एंड लास्ट, बजट को मैनेज करना। नेक्स्ट आती है क्वालिटीज या फिर स्किल्स। फर्स्ट, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। आपके पास या तो हाई स्कूल डिप्लोमा हो या फिर आपके पास डिग्री हो बिजनेस, मार्केटिंग, रिटेल या उससे रिलेटेड किसी फील्ड में। ओके, अगर आपके पास डिग्री है तो आपको ज्यादा एडवांटेज मिलेगा as compare to diploma degree. आपको पहले से एक्सपीरियंस होना चाहिए merchandising या रिटेल से रिलेटेड किसी फील्ड में। आपके ऑर्गेनाइजेशनल स्किल्स और डिसीजन मेकिंग स्किल्स बहुत अच्छे होने चाहिए। साथ ही साथ आपके कम्युनिकेशन स्किल्स भी अच्छे होने चाहिए, चाहे वर्बल हो या रिटन हो। कोई चीज़ मैंने बोल के बताई, ये मेरा वर्बल कम्युनिकेशन है। कोई चीज़ मैंने लिख के बताई है, ये मेरा रिटन कम्युनिकेशन है। जो रिटन कम्युनिकेशन होता है ये आपके स्टोर में काम आएगा। ओके, जब भी आप अपने साथ काम करने वाले लोगों से कम्युनिकेट करेंगे, ओके, तो वहाँ पे क्या होता है, लेटर सेंड करना होते हैं, ओके, और भी दूसरी चीजें सेंड करना होती हैं, मेमोरेंडम होगा एक्सेट्रा। और जो वर्बल कम्युनिकेशन होता है ये जब आप क्लाइंट के साथ काम करते हैं तब काम आता है। इसके अलावा आपकी न्यूमेरिकल एंड एनालिटिकल स्किल्स अच्छे होने चाहिए। इसका मतलब है जो हिसाब किताब होता है वो आपका अच्छा होना चाहिए। ओके, हिसाब किताब में आप एक्सपर्ट हो। इसके अलावा आपकी कमर्शियल अवेयरनेस अच्छी होनी चाहिए। कमर्शियल अवेयरनेस से हमारा मतलब है जिस स्टोर में आप काम कर रहे हो वो स्टोर काम कैसे करता है, ओके, ये आपको पता होना चाहिए। एंड लास्ट, आपके पास एक वैलिड ड्राइवर लाइसेंस होना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है आपको स्टोर के काम से कहीं बाहर जाना हो सकता है, ओके, तो आपके पास एक लाइसेंस होना जरूरी है। तो ये सारी क्वालिटीज और स्किल्स एक अच्छे merchandiser के पास होना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, नहीं आए तो डिसलाइक करें। कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट में पूछें। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.